आज tropolite mawa cake mix recipe को हमने थोड़ा अलग करके बनाया ताकि इसको बनाना और खाना सबके लिए इजी हो जाए। चलिए देखते हैं।
Hello दोस्तों, हर बार की तरह देखिए आज भी कुछ नया लेकर के आई हूँ आपके लिए, tropolite Mawa cake mix. तो चलिए देखेंगे इसको कैसे बनाना है और इसका टेस्ट कैसा है। वीडियो में पूरी जानकारी है, वीडियो पूरी देखिए और चलिए मिलके बनाते हैं।
फ्रेंड्स, ये मेरे पास Tropolite Mawa cake mix है जो कि मैंने ऑनलाइन परचेज़ किया है। आप चाहें तो इसको मार्केट में भी देख सकते हैं, अगर मिल जाता है तो फिर ठीक है। दो सौ बीस रुपये में मुझे 500 ग्राम का ये पैक मिला है। तो ये मावा केक इसको मैंने बनाया और टेस्ट भी किया है। टेस्ट तो मैं कहूँ तो बहुत ही अच्छा है, लेकिन बनाने का पूरा प्रोसेस चलिए देखेंगे कि कैसे हम लोग इसको बनाएंगे। ये वेज प्रोडक्ट है फ्रेंड्स, और ट्रोपोलाइट का और भी बहुत सारा प्रोडक्ट आता है, फूड प्रोडक्ट, जैसे कि इसका व्हिप क्रीम भी आता है। ट्रोपोलाइट व्हिप क्रीम की रेसिपी मेरे चैनल पर आपको मिल जाएगी, जो कि केक बनाने के लिए हम लोग इस्तेमाल करते हैं। आज ये बिना क्रीम के ही इसको हम लोग बनाने जा रहे हैं। यहाँ पर अभी हम लोग पैक को खोल लेते हैं। पैक में से मिला मुझे और दो पैक, ये देखिए 250 ग्राम का एक एक पैक है, ठीक है। यहाँ दो पैक मिल गया है। 500 ग्राम का पैक था तो अढ़ाई अढ़ाई सौ ग्राम का दोनों पैक है मुझे मिला है। पाउडर कुछ इस तरह का दिखलाई देता है। देखिए ये प्रीमिक्स पाउडर है Tropolite Mawa cake mix का। एक केक टिन में तेल लगा लेंगे और एक बटर पेपर बिछा के साइड रख लेंगे। आप चाहें तो किसी भी शेप का केक टिन यहाँ इस्तेमाल कर सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स, ये तो हो गया है। अब हम लोग को इस प्रीमिक्स को निकालना है एक बाउल में। प्रीमिक्स तो देखने में बहुत ही अच्छा लग रहा है, इसको हम लोग निकालते हैं। और जब मैं इसको निकाल रही थी उसी वक्त मावा का इतना अच्छा सा महक भी आ रहा था इसमें से, और उसी समय लगा मुझे कि खाने में बहुत टेस्टी होगा। देखिए यहाँ पर सारा पैक को मैंने यहाँ खाली कर दिया है। और एक बात और कि यहाँ पर मैं कोई भी प्रोडक्ट का पेड प्रमोशन नहीं कर रही हूँ। ये जो है मैंने मंगाया और मैंने चाहा कि आपके साथ भी मैं यहाँ शेयर करूँ इस वीडियो को। फ्रेंड्स, यहाँ पर हम लोग को अभी हम लोग को दूध लेना है जो कि 100 एम एल बोला गया है। तो 100 एम एल जब मैंने मापा तो एक ये जो कप होता है ना, चाय पीने वाला कप, इसमें बहुत ही अच्छे से एक कप आ जाता है। ऐसा कप हर किसी के घर में लगभग होता है। फ्रेंड्स, मापने वाली इस मशीन से मैंने माप लिया था, लेकिन अगर आपके पास नहीं है तो आप कैसे मापेंगे, इसीलिए मैंने आपको बहुत ही इजी वे में बतला दिया कि कम से कम 100 एम एल आपका एक ये चाय का कप जितना हो जाता है। फिर भी आगे आप कंसिस्टेंसी तो देखेंगे ही, केक का बैटर का कंसिस्टेंसी कितना पतला या गाढ़ा है वो देखने से भी आपको बहुत अच्छे से अंदाज़ा हो जाएगा। यहाँ पर हल्के से मिक्स कर लिया और अब हम लोग इसमें पानी डाल रहे हैं, क्योंकि पानी भी डालने के लिए बोला गया है।
तो 100 ml हम लोग को यहाँ दूध डालना है और 50 ml हम लोग को यहाँ पानी डालना है। तो 100 ml था वन कप और 50 ml हो गया, सीधा सीधी हिसाब है आधा कप। ये देखिए माप बहुत ही अच्छा बताया गया था। देखिए बैटर बहुत अच्छा बना है। देखिए कुछ इस तरह का ही आपका बैटर होना चाहिए। और अब हम लोग को डालने के लिए बोला गया है इसमें मेल्टेड बटर या हम लोग तेल भी यहाँ डाल सकते हैं, रिफाइंड ऑयल। अब जो कि बोला गया है कि हंड्रेड एम एल आपको तेल या बटर डालना है, लेकिन आप ही सोचिए कि इतना बड़ा कप में हमारा हंड्रेड एम एल आ रहा है। अगर हम लोग एक कप इसमें तेल या बटर डाल देते हैं तो क्या वो ज़्यादा नहीं हो जाएगा? बहुत ही ज़्यादा हो जाएगा, ज़्यादा नहीं बहुत ज़्यादा हो जाएगा। पर पता नहीं यहाँ हंड्रेड एम एल लिखा क्यों गया है, लेकिन मैं यहाँ पर यही चीज़ अलग करने जा रही हूँ, जो कि मैंने स्टार्टिंग में आपको बोला कि रेसिपी में हम लोग कुछ अलग करेंगे जिससे सबको आसानी हो। फ्रेंड्स यहाँ पर हम लोग तेल अपने हिसाब से यहाँ डालेंगे। हंड्रेड एम एल लिख दिया गया, लेकिन हम लोग नहीं डालने जा रहे हैं हंड्रेड एम एल, हम लोग यहाँ डालने जा रहे हैं बस कुछ चम्मच, क्योंकि एक चौथाई कप मैंने यहाँ रिफाइंड तेल ले लिया है। मेरे पास मेल्टेड मतलब बटर नहीं है मेरे पास, सॉल्टेड वाला है, तो सॉल्टेड वाला बटर तो यहाँ नहीं चलेगा। यहाँ पर देखिए हम लोग अभी डाल रहे हैं इसमें तीन चम्मच रिफाइंड ऑयल, ठीक है। इसमें कोई भी ऐसा फ्लेवर नहीं है रिफाइंड ऑयल में। अभी इसको हम लोग मिक्स कर लेंगे। और इसीलिए ना अगर हम लोग एक कप यहाँ तेल या बटर डाल देते हैं तो इतना सारा तेल हो जाएगा कि मत पूछिए। और मुझे भी ना तेल कम खाना है, मैं भी कम तेल खाती हूँ। यहाँ पर आधा चम्मच और डाल रहे हैं, मतलब साढ़े तीन चम्मच आपका हो गया रिफाइंड तेल। तो ऐसे तो हम लोग केक बनाते ही रहते हैं, चैनल पर देखा होगा आपने कि केक बनता ही रहता है, इसलिए हमें थोड़ा अंदाज़ा है कि तेल हमें कम डालने से भी केक बन जाएगा कि नहीं बन जाएगा। अब साढ़े तीन चम्मच में आपका परफेक्ट केक बन जाएगा, ऐसा नहीं कि नहीं बनेगा। देखिए कंसिस्टेंसी आप देख लिए कै, कैसा हमारा केक का बैटर का बना है, और इसी हिसाब से आपको बनाना है। और अगर मापने के लिए आपके पास कुछ नहीं है तो आप ऐसे कप का माप ले लीजिए और बैटर कुछ इस तरह का बनाइए तो आपका परफेक्ट केक बनेगा। बैटर को एक मिनट धीरे धीरे और फिर तीन मिनट तेज़ी तेज़ी से मिक्स करने के लिए लिखा गया है। देखिए हमने दूध, तेल और पानी डाल के ही बैटर तैयार कर लिया है। अब इसको हम लोग केक टिन में ट्रांसफ़र कर लेते हैं और इसको अभी हम लोग माइक्रोवेव में बेक करेंगे, माइक्रोवेव ओवन में। तो 180 डिग्री सेल्सियस पे ओवन में आप इसको बेक करिएगा 30 मिनट के लिए, यही टाइमिंग दिया गया है। और वही यही टाइमिंग हम लोग भी अक्सर केक बनाने के लिए लेते ही हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर 30 मिनट के लिए आपको ओवन में बेक करना है 180 डिग्री सेल्सियस पे। यहाँ पे ओवन मेरा प्री हीट हो चुका है। एक वायर रैक मैं यहाँ पर रखूँगी और ये रहा रैक रख दिया। अब इसके ऊपर हम लोग यहाँ केक मोल्ड रख लेते हैं और थर्टी मिनट का टाइम यहाँ पर सेट कर देते हैं। देखिए यहाँ पर ओवन हमारा प्री हीट हो चुका है पहले से ही, तो यहाँ पर टाइमिंग दे दिया। अगर आपके पास ओवन नहीं है फिर भी आप चूल्हे में ना बहुत ही ईजिली बेक कर सकते हैं। किसी भी भारी बर्तन को लीजिए, उसके अंदर वायर रैक रखिए और उसके ऊपर अपना केक मोल्ड रखिए, फिर ढक्कन लगाइए और कम से कम थर्टी मिनट के लिए धीमे धीमे फ्लेम में बेक होने दीजिए। और इस बात का ध्यान रखिएगा कि ढक्कन सब तरफ से अच्छे से कवर करता हो। ऐसे एक वीडियो मैंने डाली है जिसमें मैंने चूल्हे पर बेक करना बतलाया है। फ्रेंड्स, यहाँ पर थर्टी मिनट के बाद हमारा केक बहुत अच्छे से बेक होके रेडी हो गया था। ये देखिए, और अभी थोड़ा सा ठंडा होना बचा था, निकालने के लायक लेकिन हो चुका है। तो यहाँ पर थोड़ा सा चाकू से साइड में हल्का सा क्लियर करिए, बिल्कुल हल्का सा स्टिक हुआ है और ऐसे तो बड़ी आसानी से निकल जा रहा है क्योंकि हमने तो तेल भी लगाया था। केक टिन में तेल ज़रूर लगाइएगा और बटर पेपर भी बिछाया था। ये देखिए हमारा केक यहाँ पर रेडी है और यहाँ पार्चमेंट पेपर को अब हम लोग हटा देंगे और इसको हम लोग कट कर लेंगे छोटे-छोटे पीसेस में। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हम लोग इसको पीसेस में कट कर ले रहे हैं। ज़रूर इस cake mix को ट्राई करिएगा। अगर आप प्रोफेशनल बेकर नहीं हैं तो, तो भी आप बहुत ही आसानी से ये केक बना सकते हैं। अभी मैं पीस करके आपको दिखलाती हूँ कि जाली कितना अच्छा इसमें आया है और बहुत सॉफ्ट बना था। ये देखिए, बहुत सॉफ्ट और जालीदार बना था। देखिए सॉफ्टनेस आप देख सकते हैं और पता कर सकते हैं ऐसे ही कि कितना सॉफ्ट बना है। खाने में बहुत टेस्टी लगा, हमने ट्राई किया। और मावा केक लिखा है ना, तो पूरा मावा का टेस्ट इसमें है, तो बहुत ही टेस्टी बना था ये मावा केक। एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा। और देखिए इसमें मैंने आपको बता दिया है डिटेल में कि तेल का मात्रा जो लिखा था उतना मैंने नहीं डाला, तो इस हिसाब से अगर बनाइएगा ना तो परफेक्ट आपका केक बनेगा, बहुत ज़्यादा तेल आपका नहीं होगा। और बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बना था। ये देखिए तोड़ के अभी मैं दिखलाती हूँ आपको। तो ये ना बिना क्रीम के भी इतना टेस्टी लग रहा था, बहुत ही अच्छा लग रहा था। ज़रूर ट्राई करिएगा और जुड़े रहिएगा मेरे चैनल के साथ। और अगर कोई सवाल है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you, bye bye.